हेलो बच्चो नवश्कार मैं आप सभी का अपने यूटूब चेनल पर स्वागत करता हूँ बच्चो हमें पता है कि एक इलेक्ट्रिक चार्ज जो होता है वो अपने आसपास एक फील्ड बनाता है लेकिन वो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्जिस्टेंस हमारे नेचर में होता है या नहीं उसके बारे में आज हमें स्टडी करेंगे बेसिकली आपसे अगर पूछा जाए कि आप कहते हैं कि एक इलेक्ट्रिक चार्ज के एराउंट एक स्पेस होता है तो क्या वो एक्जिस्ट करता है तो यस इसका एक फिजिकल एक्जिस्टेंस होता है हमारे नेचर में जैसे मैंने आपको एक टावर वाला एक्जाम्पल दिया था पिछले वीडियो में और बताया था कि एक जो टावर होता है मोबाई टावर वहाँ पर एक मशीन से इलेक्टिरिक चार्जेस को असलरेट कराये जाता है उससे एक एलेक्ट्रिकस ओर एक मैगनेटिक फील काको सब्क्राइशन तैयार होता है यानि कि वहाँ पर एक वेव क्रिक्रेत हो जाती इस अगर वहाँ electric charge को accelerate नहीं कराया जाता तो electric charge से जो associate electric field है वो भी accelerate नहीं होती है ना तो वहाँ पर जब एक charge को accelerate कराया जाता है तो उसके साथ electric field भी accelerate होता है और वो acceleration आपके mobile तक आता है और हमारे mobile में एक circuit होता है वो circuit उस आने वाली electromagnetic wave को detect करता है और एक ring बचती हमारे फोन में जब फोन हमारे या कॉल हमारे फोन पर आती है तो ultimately अगर वहां से उसका existence नहीं होता तो आपके फोन में ring नहीं बचती आपके फोन का display on नहीं होता ultimately ये कहा जाता है कि electric charge electric field बनाता है तो उसका existence भी होता है बट वो तो हमें दिखता नहीं है तो इसलिए वो एक imaginary field होता है imaginary एक space होता है उसके आसपास तो अगर आपको मैं वो space पढ़ाना चाहता हूँ वो field बताना चाहता हूँ तो मुझे एक तरीका चाहिए उसको express करने का अगर मैं यहां पर एक charge रखता हूँ तो इसके charge के आसपास एक field तयार होगा लेकिन वो दिखता तो है नहीं तो उसको express कैसे करूँगा आप समझ कैसे पाएंगे जैसे मैं कुछ चीज आपको बताना चाहता हूँ तो उसके लिए मेरे पास एक जरिया है एक media में मेरी language मेरी language से आप उस चीज को accept कर पाएंगे समझ पाएंगे तो फिर electric field के लिए language क्या होगी वो आज हम study करेंगे और उसके लिए हम एक drawing का यूज़ करेंगे यानि कि electric field को अब जब मुझे show करना होगा इस board पर आपको बताना होगा तो मैं एक drawing का यूज़ करूँगा यानि कि उस drawing से मैं आपको ऐसे बता सकता हूँ कि ये electric field है तो ultimately आज का जो हमारा topic है वो electric field की lines पर है यानि कि drawing अगर मुझे electric field को show करना है तो मैं lines के according उसे show करूँगा उन lines से ये पता चलेगा कि यहाँ पर अगर आप एक electric charge रखते हो तो उस पर एक force field होगा और जिस direction में भी वो force field करेगा वही उस location पर electric field की direction होगी तो ultimately हमारा जो आज का topic है वो है electric field lines क्या नाव है electric field lines है ना lines मतलब में electric field को show करना चाहता हूँ lines drawing करके ताकि आप मैं जो चीज बता रहा हूँ उसे accept कर सके उसे समझ सके otherwise जब वो imaginary है तो मैं आपको बताने ही सब पाऊंगा और आप उसे समझ नहीं पाएंगे इसलिए हम lines का use करेंगे तो सबसे पहले बात यह आती है कि अगर हमारे पास एक electric charge है प्लस तो इसके आसपास की जो electric lines होती है वो कैसे होगी तो हम क्या करते हैं इसके charge के आसपास एक charge रखके देखते हैं यह है न यह charge जो मैंने दूसरा वाला प्लेस किया है that is test charge मैं बार बार आपको बताता हूं कि अगर हम test करने के लिए कोई charge का use करेंगे तो वो test charge होगा तो जैसे ही मैं यहाँ पर रखता हूं तो यह charge जो है plus होने की बज़े से यहाँ पर भी एक plus charge यह इसको repel करेगा in this direction और जिस भी direction में वो उसे repel करता है ultimately वहाँ पर electric field की presence है और electric field क्या है force का measure में यानि कि force की जो direction होगी वही electric field की direction होगी तो ultimately इस charge पर यह जो direction है न वच्चों यह किसकी direction है electric field की direction है तो उस electric field को मुझे lines से बताना है यानि कि line में मुझे उसको draw करना है तो draw करने के लिए मैं simple सा तरीका use करता हूं एक line बना देता हूं ऐसा देख लिजे यह यानि कि अब यह line किसको show करेगी electric field को जबकि अभी तक हम केवल imagine करते दिए कि charges के आसपा से space होगा उस space में उसकी field होगी यहाँ पर हमने क्या देख लिया है यहाँ पर हमने यह देखा है कि यह electric field की direction हो गई अगर वो same charge जो मैंने यहाँ पर place किया था अगर मैं उसको यहाँ place करता हूं शायद वो नीचे उसको प्लेज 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 से नीचे की तरफ उसको बेचता यानि कि यहाँ पर देखो direction बदल गई electric field की मैंने line के coding उसको show कर दिया कि वह इस direction में electric field नीचे की तरफ होगा कि अगर मैं उस charge को यहाँ place करता तो यह electric field उपर जाता, यानि कि हर location पर electric field उस charge के आसबास different direction में होती है यहाँ पर अगर मैं place करता तो यह उसकी direction होती ही, यहाँ place करता तो यह है, देख लीजिए आप, यह अलग अलग direction में charge के उपर एक force field होता है and the force gives the direction of electric field ओके तो यह electric field की direction है तो अब हमको यहाँ पर एक चीज पता चल गई कि plus charge से electric field lines बाहर की तरफ निकलती है बाहर की तरफ कैसे निकल रही है तो यह हो जाएगी radial outward तो यह word हम use करेंगे कि plus charge से electric field lines आती है हम यहाँ पर एक concept सिख गए हैं दूसरा concept अगर माल लिजे बच्चों की यहाँ negative charge होता then what will happen इस case में electric field line को कैसे समझेंगे तो जो test charge हमने plus charge के लिए apply किया तो वही हम यहाँ पर place करके देखते हैं बच्चों तो यहाँ पर मैंने plus q test charge हो रखा वो force field करता है in this direction and the direction gives the direction of electric field है न जो force की direction होती है वही electric field की direction होती है तो यह इस location पर हमको electric field की direction इधर देता है तो सोचों अगर मैं यहाँ charge रखता तो यह इस तरफ चला जाता यहाँ रखता तो इस तरफ यहाँ रखता तो इस तरफ यह देख लिए बच्चों यह हो गई electric field की direction by the negative charge तो negative charge और positive charge में थोड़ा सा difference है देख लिजे कि क्या difference है कि plus charge से electric field lines जो की imaginary होती है लेकिन हम उसको drawing से show कर रहे है वो radially outward होती है इस वाले case में यहाँ पर आपको देख रहा है दिख रहा है कि यहाँ पर जो electric field lines है that is radially inward अंदर की तरफ चल रही है अब हमने यहाँ पर एक concept सीख लिया कि जब भी एक point charge की बात की जाएगी यह कौन सा charge है बच्चो point charge point charge से निकलने वाली electric field lines की जो direction होगी वो plus charge के लिए radially outward minus charge के radially inward यह दो concept होते हैं तो हम इन्हें words में भी लिख लेते हैं देखो पहला point अभी जो मैंने आपको बताया the electric field lines starts कहां से start होती है from positive charge अब सुनिये start कहां से होई positive charge से अब मैंने concept यह बताया कि यह यहां पर एक charge है जिससे एक line एक particular direction में इस तरह की electric field lines निकालता है यह है ना यह positive charge है बच्चो ठीक है अब मैंने क्या करा है यहां पर एक negative charge रख दिया तो negative charge देखता है कि इधर से एक line आ रही है यह तो इसको यह अपने पर बुला लेता है यानि कि ऐसे तो देखो अगर इतने सी को देखोगे negative charge को तो इस पर line आ रही है इतने से को देखोगे तो इसससे line जा रही है तो जाना मतलब start from positive charge और ये खतम कहा हो रहे बच्चो नेगेटिव पर तो हम यहां लिख सकते and terminates terminates at negative charge तो ये एक हमारा concept हो गया कि electric field lines जो होती है वो positive charge से start होती है और terminate होती है negative charge पर ये हमारा एक पहला point हो दूसरा point जब आपने देखा कि एक plus charge से line निकल के कहां पहुँचती है negative पर पहुँचती है क्या negative से वापस plus पर आती है अगर नहीं आ रही है तो ये continuous loop नहीं बनाते continuous loop का मतलब ये होता है कि plus से minus जाना और minus से plus आना जबकि हमारे पास case में क्या देखा गया कि हमेंसा lines प्लस से minus पर ही जाएगी इसका मतलब वापस नहीं आएगी तो loop बनेगा नहीं इसलिए यहां पर loop नहीं बनेगा तो हम यहां concept क्या लिखेंगे कि electric field lines does not make any loop ये एक loop तयार नहीं करती ये बच्चो ठीक है ये बात आपको ध्यान अखना है next जो point आएगा तीसरे नंबर का वो थोड़ा सा देखिए अगर मालो एक line ऐसी है ये किसकी line है एक imaginary line है एक drawing की हुई है हमने किसके लिए electric field के लिए ठीक है एक location पर electric field ऐसा है अब आपसे पूछा जाए कि इस point पर electric field की direction क्या है तो आपको बच्चो simply क्या करना है किसी भी location पर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर electric field की direction बताइए तो आपको एक tangent draw करना है उस line पर ये यहाँ पर क्या draw करना है tangent और tangent जो है वो हमको उस location पर electric field की direction देता है यानि कि यहाँ पर यह किसकी direction हुई electric field की तो line की direction अलग उस particular location पर electric field की direction अलग तो line जैसे जा रही वैसे electric field नहीं जाएगा आपको उस line पर एक tangent draw करना है उस tangent से आपको पता चलेगा वो tangentially direction electric field का होगा ठीक है तो यहाँ पर हम एक point लिख सकते है tangent at any point on the line gives the direction of the electric field देख लीजे बच्चों यह हो गया हमारे पास तीसरा rule इस electric field lines के लिए जिसमें हमें पता चलता है कि एक tangent किसी एक location पर बनाने से उस location पर हमें electric field lines की direction मिलती है तीने अब हम fourth point की तरफ चलते है fourth point क्या है थोड़ा सा logical समझना जैसे माल लिजे एक plus charge है यहां इससे lines कुछ इस तरह से निकल रही है वच्चों चारों तरफ यह यह इस तरह से है ना यह अब हम क्या करते हैं द्यान दीजेगा वैसे अगर इस field में एक circle एक circle माने मतलब की एक particular एक circle decide कर लिजे fixed area का उस fixed area को यहां place करिए आप यानि कि यहां place करने से उस fixed area में से number of lines जो है वो one है जो उसमें से cross हो रही है कितनी one लेकिन उसी particular area को मैं यहां place करूँ तो मेरे जो उस fixed area में से lines दे को one two three four कितनी line जा रही है four इसका क्या meaning हुआ इसका meaning यह हुआ कि इस location पर lines जो है पास-पास में है इस location पर lines जो है दूर-दूर हो गई तो हम एक word यूज करेंगे crowd यानि कि crowding electric field gives the strength of electric field मतलब कि जहां पर crowding electric field अगर मिल जाए वहां पर आपो electric field का strength जादा मिलेगा है ना relative strength तो हम यह लिख सकते हैं क्राउडिंग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स ग्यूज दर रिलेट्व स्ट्रेंथ of the electric field यादा है बच्चो आपको कुछ है ना ये concept आपको सारे के सारे ध्यान रखने हैं इनसे हमें पता चलता है कि जहां पर भी crowding electric field lines होगी वहां पर electric field lines का जो relative strength होता है relative strength जो होता है वो काफी strong होगा यानि कि अगर आप charge को यहां place करते हो तो suppose 10 newton का force फील होगा उस पर लेकिन अगर आप यहां उसको प्लेस करते हो तो suppose उसके उपार 50 newton या 60 newton का force फील होगा ऐसा क्यों हुआ क्यों कि बहुत सारे lines उस location से cross हो रही है जबकि इस location से एक ही lines cross हो रही है इस वज़े से यहां का force जो होगा वह weak हो जाएगा यहां के force के comparison में ठीक है ना next point जो आता है आप इसे note down कर लीजे इसके के बाद हम आगे बढ़ते हैं ठीक है यह कुछ points में आपको बता रहा हूँ कि फिप्त नंबर का जो है जो फिप्त पॉइंट है वो देखी क्या होता है दो lines जो होती है suppose एक यह है और एक यह है माल लीजे कि इन्होंने एक दूसरे को intersect कर दिया intersect किया यानि कि इस location पर intersection location है यहाँ पर इस location पर अगर मैं tangent ड्रॉ करूँ तो उस tangent से हमें क्या मिलता है उस tangent से मिलता है the direction of electric field at that point इसका मतलब अगर दो tangent सोरी दो line है तो दो tangent बनेंगे बच्चो एक तो यह रहा यानि कि इस location पर electric field e1 और इस tangent के लिए यहाँ पर यह रही एक location पर दो electric field की direction possible है यानि कि यह कहूँ कि अगर मैं यह पर charge place करूँगा तो electric field के कारण उस पर force लगेगा और force किस direction में लगेगा इस direction में और इस direction में तो क्या एक charge पर दो force field हो सकते हैं तो यह possible नहीं है और अगर इसा possible नहीं है तो यह दो line भी एक दूसरे को intersect नहीं कर सक सकती तो हम यहाँ पर वो point ही बना लेते हैं क्या लिखेंगे two electric field lines never intersect each other यानि कि यह दूसरे को नहीं काट सकती यह हमारा concept है चलिए next यानि के sixth जो point है यह सब सारी properties है उन electric field lines की जो imaginary होती है लेकिन हम उसको drawing से समझ रहें यह इस तरह की lines बना कर ठीक है तो next जो point है वो है कि electric field lines जो होती है वो हमेशा right angle पर किसी भी surface से निकलती है अगर वो plus से निकल रही है तो भी 90 degree पर यानि कि right angle पर उस surface से निकलेगी अगर negative पर वो terminate हो रही है तो भी उस surface के साथ 90 degree बना कर ही terminate होगी तो कैसे जैसे कि माल लीजे हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि एक surface है यह ठीक है ना इस surface पर हमने charges दे दिये यह conducting material है यानि कि यह conductor है अब conductor की property यह होती है बच्चों कि जब इसको charge दिया जाएगा तो इसका charge जो है surface पर फेल जाता है due to repulsion force क्योंकि यह ऐसा चाहते हैं कि एसी location पर जांके set हो जाए जहां पर उनको कम से कम force फिल हो बाकी charges के कारण जो कि repulsion force होता है तो यह सारे जो charges हैं यह ऐसे surface पर आ जाते हैं और आकर set हो जाते हैं static हो जाते हैं क्योंकि उनके उपर चारों direction में force फिल होते हैं यानि कि अगर हम देखें तो मैं काम करता हूं इसको इन charges को अंदर शो कर देता हूं थोड़ी देर के लिए ऐसे air में तो आएंगे क्योंकि बाहर क्या है air air उसको अलाव नहीं करीगी charges को क्योंकि वह insulated हैं तो charges जो है इसके वह ऐसे अंदर है यह इस तरह से हैं ना आसपास अंदर यानि कि center पर नहीं रहेंगे वह हमेशा charges जो है वह repulsion की current surface पर दोड़के आ जाते लेकिन air में नहीं जाते तो सोचना इस charge पर अगर मैं force की बात करूँ force की बात करूँ तो कितना force लग रहा देखो इस charge पर इधर से भी force लग रहा है repulsion और इधर से भी लग रहा है repulsion तो यह भाई साब दोनों तरब से फस गया है ना तो इधर जा पाएगा ना इधर जा पाएगा इधर जाएगा तो यह वाला force लगाएगा इधर जाएगा तो कि इसके उपर net force कितना होता है बच्चो 0 कितना तो हम ये लिख सकते हैं कि net force जो होता है किसी भी charge पर किसी conducting material के अंदर वो 0 होता है अगर वो 0 नहीं होता ना तो वो चलने लग जाता है और जब charge move करने लग जाए तो फिर वो एक नई branch आती जिसको हम electricity पढ़ते हैं तो यहां तो static पढ़ रहे हैं हम इसका मलब charge चल नहीं सकता तो ये charge rest पढ़ाता है तो आप अगर सोच रहे हैं कि अगर वो lines जो इसके अंदर से निकलेगी इस charge के कारण वो line देगो ना तो यह इसकी line लाइन जो होती रिपल करके उसकी line को इधर आने नहीं देगी इधर वाला भी आने देगा तो इसकी line बाहर की तरफ निकलती है अब मेरा question यह है कि यह 90 डिगरी पर क्यों निकलेगी सोचो अगर 90 पर नहीं निकले तो क्या ऐसे निकलेगी तो अगर यह ऐसे निकल रही यानि कि यह हो गई electric field तो इस electric field ने सोचो इसके साथ theta angle बनाया इस सरफेस के साथ अगर ऐसे निकलेगी theta angle पर सरफेस करता तो theta का component यह वाला कितना हो जाएगा E cos theta और उपर वाला कितना हो जाएगा बच्चो E sin theta ठीक है तो इस charge जो Q है इस Q पर जो force होता है वो होता है Q into E है ना तो ध्यान दिजीगा Q into E तो आपका question यह है कि क्या यह वाली electric field सही है जो कि right angle पर सरफेस से निकल रही है कि यह वाली सही है अगर यह वाली सही है आपको लगती हो तो महीं आपर इसको cos theta रखके देख लेता हूँ और यह जो net force होता है वो तो कितना है उस पर 0 इसके लिए हमारे पास equation यह आ गया या तो QE cos theta is equals to 0 अब सोचना बच्चो इस equation में Q0 नहीं है not equal to 0 ई भी 0 नहीं है not equal to 0 तो फिर 0 कोन होगा भाई साब तो यह हो जाएगा cos theta यानि कि 0 और cos 0 कब होता है जब theta की value 90 degree हो इसका मतलब theta should be 90 degree at that location theta हमेशा कितना होना चाहिए 90 degree वो 90 पर कोन है देखो यह है यानि कि यह lines सही है यह वाली गलत है इससे हमको पता चलता है कि electric field lines जो होती है हमेशा right angle पर ही किसी भी surface से निकलेगी ठीक है चलिए इसको हम note कर लेते हैं तो हम लिखेंगे electric field lines comes at right angle to the surface तो अगर वो चार्ज की surface से भी निकल रही है तो भी वो 90 degree पर ही निकलेगी यह बात आपको द्यान रखना ऐसे देख लिजिए यह ऐसे यह line निकली इधर से जाएगी तो यह line निकली आप देखेंगे कि यह सभी 90 degree पर ही निकलती बच्चों देखो सर्फेस पर आप कहीं पर भी यह देख लिजिए यह अगर सर्फेस से टेंजन बनाओ यह 90 degree यहां बनाओ यह भी 90 degree कहीं भी आप बना लो 90 degree ही मिलेगा आपको ठीक है और negative चार्ज पर आती ना lines तो भी देखो यह कैसे आई 90 degree पर इधर से भी अगर आएगी तो भी कितने पर पर आएगी 90 degree तो यह रूल आपको ध्यान रखना चलिए इसके बाद हम देखते हैं कि जो इलेक्ट्रिक लाइन से होती ना यह एक रबर की तरह भी हेव करती है कि स्ट्रिंग की तरह भी हेव करती है कैसे जैसे मान लीजिए हमको पता है कि दो बॉड़ी ले लिजिए आप ए और एक बॉड़ी यह हो गई बी इनको एक रबर से बांदा हुआ है आपने ऐसा रबर क्या चाहता है रबर इन दोनों को पास मिलाना चाहता है ऐसे ऐसे फोर्स लगा के है इस लाइन को पकड़के मैं ऐसे करा दूं स्ट्रेच अब ध्यान दे ना तो यह स्ट्रेश तो ह जाएगी लेकिन उसमें प्रॉपपर्टी या जाएगी वह स्ट्रेच वाली जो लैंट बड़ी है वह उसको डिक्रीश करना चाहेगा और डिक्रीश करने के चक्कर में यह फोर्स यह जो बॉड़ी है यह और भी यह पास में आना चाहेगी हम देखते ना अगर रगर रबर के साथ भी होता है सोचना कि अगर ये body A है जिसके उपर कुछ charge है प्लस charge और दूसरी body है B जिसके उपर minus charges है इनके बीच में एक line होती है है ना जैसे कि plus से निकलती है और कहा हो जाती है minus पर ये कॉन से line हो गई electric field line हो गई तो ये लेक्रीक field line भी क्या करती है मालीजी अगर ऐसी है न तो यह अपने आपको decrease करना चाहती है और decrease करने के चक्कर में force charges पर feel होना शुरू हो जाता है और हमें ऐसा लगता है कि इनके बीच में एक force लग रहा है लेकिन force electric field line के चक्कर में लगता है electric field lines की एक property होती है कि वो अपनी length को decrease करना चाहती है तो अपनी length को decrease किस वज़े से करेगी इन charges को pass में बुला लेगी और pass में बुलाने से उनके बीच की distance कम हो जाएगी यानि कि वो string ये इसको मैंने एक string बोला हुआ है उस line को electric field line को वो अपने आपको decrease कर लेती है और इस case में हम कहते हैं कि दो charge की बीच में force काम करता है that is attractive force और repulsive force तो basically वो line की property होती है कि भाई वो length को कम करना चाहती है और कम करने के चक्कर में charges को pass में बुला लेती है है ना तो हम यहापर point लिख सकते हैं कि field lines behave like a straged string क्या लिखेंगे हम behave like a straged string है ना लेक्रिक लिखेंगे है लिखेंगे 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 लिखे concept the attraction force applies between the two charges A and B जिसा कि अभी मैंने आपको A और B consider करके बताया था तो ये कुछ concept है इसका ठीक है इसके बाद एक और चीज देखना वच्चू इसके बाद में इसको मिटा देता हूँ आप नोट कर लिजेगा है ना चलिए आगे बागला जो point है 8th नंबर का वो है ध्यान दीजिएगा वच्चू अगला जो point है वो देखिएगा उसका concept समझिए कि अगर मालीजिए दो चार्जेश पास में आ गए एक प्लस और एक प्लस दोनों सेम लाइक चार्जेश है तो इससे निकलने वाली लाइन ऐसे इससे निकलने वाली लाइन ऐसे similarly यहाँ पर भी आप देखेंगे तो ऐसे लाइन जाएगी लेकिन यह तो इन्होंने intersect कर दिया और अभी हमने एक rule पढ़ा था कि electric field lines never intersect to each other एक दुसरे को cross नहीं कर सकती है तो इस case में क्या होगा बच्चो फिर तो इस case में देखेगा यह लाइन इससे दूर जाना चाहती है और यह वाली लाइन इससे दूर जाना चाहती है क्योंकि यह एक दूसरे को पसंद नहीं करती है क्योंकि एक जगह से आ रही है एक जैसे charges से निकल रही है तो similar charge एक दूसरे को repel करते हैं आप क्यूं करते हैं उसका concept lines असे समझे हैं अभी तक हमने simply उसको याद कर लिया है क अगर मालीजे आपके पास दो charges जो की एक जैसे हैं like हैं तो वो repel करेंगे क्यों करेंगे वो lines के according समझना है आपको तो देखो यह एक दूसरे को cross नहीं करना चाहते हैं तो यह निकलती तो यहां से 90 degree पर ही निकलेगी ऐसा नहीं कि यह crossing के चक्कर में अपना angle बदल लेगी ऐसा नहीं होगा है ना तो यह क्या करती है यह line निकलती तो ऐसे ही है इधर से भी ऐसे निकलती है लेकिन यह यहां जाके अपना रास्ता बदल लेती है सिमिलली यह वाली line भी जो होती है यहां जाके अपना रास्ता बदल लेती है इस तरह नीचे भी सेम हमको concept देखने को मिला और यह ऐसे अपने आपको align कर लेती है ऐसा क्यों किया ऐसा इसलिए किया क्योंकि दो line एक दूसरे को नहीं काट सकती फिर दूसरी चीज मैंने अब एक ही source एक जैसे source से निकल के आ रही है तो यह एक दूसरे को पसंद नहीं करेंगी और एक दूसरे से दूर भागना चाहती है तो दूर भागने के चक्क्रम देखो यह line इधर जाना चाहती है यह line इधर जाना चाहती है अब line एक दूसरे पर force लगाती है दूर जाने के लि रेपल्सन होने की वज़े से वो रेपल्सिव फोर्स चार्जेस पर आके फिल होने लगता है और हम अल्टिमेटली क्या देखते हैं कि दो चार्जेस एक दूसरे से दूर हो जाते हैं तो यह जब दूर हो जाएगी तो जो इसको अभी ऐसे जाना था अभी जान भी पा रही है लेकिन यह चार्ज जब यहां आ जाएगा तब निकल के जा सकती सीधी तो वो उसका नियम पूरा करना चाथी है कि उसको सीधा निकलना स्ट्रेट कहां जाना इंफिनिटी पर ठीक है न तो इस चकर में यह लाइने एक दूसरे से दूर जाना चाहती है लेकिन यह लाइने चार्जेस से जूड़ी हुई है इसलिए यह चार्जेस दूर हो जाते ह अपने आप से और हम कहते हैं कि इनके बीच में एक repulsive force आ चुका है भाईसा तो बच्चो repulsive force या attraction force किस वज़े से लगता है लाइनों की वज़े से लगता है लाइनों के behavior की वज़े से लगता है ना ऐसा ही नहीं लग जाता है तो हम यहाँ पर इसका एक point लिख सकते हैं इस point से हमें पता चलता है कि जब भी दो line एक जैसी होगी वो एक दूसरे से दूर जाना चाहती है जिसकी वज़े से वो force जो है charges पर feel होता है और charges एक दूसरे को दूर भेज़ देते हैं the field lines laterally repel each other field lines जो होती है laterally यानि कि यह एक दूसरे को repel करती है that indicates जो हमें indicate करता है the force of repulsion between the similar charges इस तरह से हमें indicate होता है कि दो similar charges के बीच में एक repulsive force होता है ठीक है ना अच्छा आज हमने इसका जो पूरा जो point थे यह study कर लिए है अब अगला जो topic है वो हम पढ़ेंगे electric field lines अगला जो हमारा topic है वो electric field lines का है लेकिन वो different charge distribution के कारण है तो हम यह लिखेंगे electric field lines due to different charge distribution यानि कि आपके पास अगर अलग-अलग charges के format आ जाए अभी तक हमने जो जितनी भी अभी property study की है वो केवल point charge के लिए थी अब अगर आपके पास different shape में अगर charges आ जाए तब क्या करेंगे तो सबसे पहले हम लेते हैं point charge जैसे कि point charge के बारे में तो अभी मैंने आपको बता दिया लेकिन फिर भी अभी revise करा देता हूं point charge दो तरह के यानि plus minus है ना इस तरह से उसमें lines निकलती है suppose यहाँ पर plus charge है तो lines radially outward होगी इस तरह से इसलिए हम यहां लिखेंगे radial outward positive charge के लिए है ना तो point charge एक और होता है negative यह लिजए तो इस case में भी line जो होती है वो हमको पता है कि इसमें अंदर की तरफ आते होए नजर आती यानि कि ऐसे like this इसको हमने नाम दिया था radially inward यह word use करेंगे हम यह दोनों थे point charge point charge के कारण हमने देख लिया अच्छा अब अगर हमारे पास दूसरा शेप आ जाए जैसे कि दूसरा यह तो पहला था दूसरे शेप की अगर मैं बात करूं लाइन चार्ज की लाइन चार्ज के से तो एक हमने material लिया conducting material यहां पर एक तार को touch करके इस पूरे इस line पर हमने charges प्रोवाइट कर दिये इस conducting material की property होती है कि इसके अंदर जब charges जाएंगे तो एक दूसरे को repel करेंगे repel करने के बाद वो अपने आप ही एक fixed location पर सेट हो जाएंगे मतलब कि ऐसी location पर सेट होते हैं कि वो सारे charges की बीच में distance equal हो ऐसा सेट हो यानि कि यह अब ऐसा है देख लीजिए यह इस तरह का pattern इसने तयार करा यहां पर सब जो चार्जेस हैं वच्चो यह अब बताईए इसमें electric field line का shape क्या होगा तो इसमें shape जो होता है हमारा जो comb होता है है ना hair comb जिसके आसपास इसी line निकलती है जैसे कि मैं आपको बताता हूं यह देख लीजिए यह बिल्कुल सेम condition को show करेगा line charge के लिए अच्छा एसा shape क्यों तयार होता है इसके पीछे का कारण जान लीजिए जैसे कि इस charge पर force लग रहा है नीचे से भी उपर से भी तो फिर यह तो plus charge अपनी line निकालना चाहता है तो उसकी line उपर जा नहीं सकती क्योंकि उपर already एक plus charge है उसकी खुद की भी line निकल रही है और अभी हमने just क्या पड़ा कि दो line लेटरली एक दूसरे को repel करती है तो इसकी line इस line को उपर नहीं जाने देगी इसी तरह यह नीचे भी नहीं जाने देगा तो फिर finally line निकलती है बाहर की तरफ जैसे की com में उसके जो string होती है ऐसी बाहर की तरफ निकलती है है ना तो हम यह कह सकते हैं कि यहां का जो line होगा वो कुछ ऐसा होगा बच्चो यह इस तरह से यह देख रहे हैं आप ऐसे देखो उस location पर electric field lines जो है ऐसे निकलेगी बाहर की तरफ है ना अब अगर एक charge के करण ऐसा है तो इसी तर नीचे भी एक दूसरा charge भी रहेगा बच्चो यह वो भी तो अपनी line है निकालेगा इस तरह से सभी जग ऐसे होता है हर charge के लिए ऐसी line है निकलती है और हम finally देखते हैं कि एक cylinder तयार हो गया उन lines का तो यहां पर एक cylindrical form तयार होता है ध्यान दीजेगा एक cylindrical form तयार हो गया अब सुनो कि last वाला जो charge है इसको नीचे से repel कर रहा है लेकिन उपर तो कोई ही नहीं तो इसको तो permission है न अपनी lines को उपर भेज सकता है इसलिए क्या करेगा कि यह जो अपनी कुछ line है ऐसे भेज देगा बच्चो देखो यह तो lines होती न वो curly हो जाती है यह इसी तरह नीचे भी same pattern तयार होगा क्योंकि इनके नीचे कोई charge नहीं है तो उसको कोई repulsion नहीं मिलता है इस तरह से यहां पर एक ऐसा format तयार होता है cylindrical format तयार होता है electric field lines का है न चलिए यह एक दूसरा हमारे पास एक line charge था जिसकी वज़े से हमन अभी उसका electric field line का concept सीखा है नेक्स्ट जो है एक स्फेर है एक स्फेरिकल बॉड़ी है यानि कि थर्ड नंबर पर हम बात करेंगे एक स्फेरिकल बॉड़ी की देख लिजे क्या होता है ठीक है तीसरा इसमें हम बात करेंगे किसी एक स्फेर की तो चलिए स्फेर ले लिजी यह वाई साथ स्फेर कैसा है होलो है यह देख लिजे अब हमने इसको जैसे चार्जेस दिए चार्ज की क्या प्रोपर्टी होती है रिपल्शन के कारण वो सरफेस पर भागना चाहता है सरफेस पर भाग कर ऐसी डिस्टेंस कवर करता है अपने आसपास वाले चार्जेस की जो की एकवल हो यानि की क्वी डिस्टेंस पर वो आ जाते हैं तो यह सब चार्जेस हैं इस तरह से यह है ना तो इन चार्जेस को मैं अभी यहां बता देता हूं यह लीजिए अब आप सोचेंगे कि यहां ना तो एक सिंगल चार्ज है जिसकी वज़ेस मैं फट से इलेक्र चार्ज है तो इनकी लाइनों वह अलाव तो करेंगे और अगर लाइन निकाल भी दी तो वह लेटरली रिपल्शन के कारण सीधी निकल जाएगी है ना अपने आपको अलाइन करके दूर हो जाएगी वह तो इसकी जो लाइन निकलती वह ऐसे निकलती है तो सुनना इसकी ऐ यह भी ऐसे निकलेगी यह इस तरह से लाइन बाहर की तरफ निकल जाती है अब आप सोच रहा होंगे कि इसके अंदर लाइने नहीं जाती क्या तो ध्यान दिजेए बच्चो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है वैक्टर कौंटिटी होती है और यह लाइने भी वैक्टर को जाएंगी इसलिए अंदर कोई लाइन एंटर नहीं करेगी तो अगर कोई लाइन नहीं है बच्चो यहाँ पर इसका मतलब यहाँ पर electric field 0 है यानि कि किसी hollow sphere के अंदर electric field 0 होता है ये बात दिमाग में डाल लिजे इसका मतलब यहाँ पर electric field कितना हो गया 0 क्योंकि अगर में यहाँ पर एक charge को place करूंगा तो उसके उपर कोई force नहीं होगा और अगर कोई force नहीं होगा तो हम क्या कहेंगे there is no electric field when there is no electrostatic force है ना तो यह बात आपको ध्यान रखना है चलिए यह पॉइंट भी हो गया इसके बाद हम और समझते हैं थोड़ा सक concept यहाँ पर एक चीज बच्चों आपको ध्यान रखना है इसमें भी क्या concept आ रहा है वह behave करता है like a point charge अब यहां लिख लेना है है न क्या लिखेंगे दा स्फेर और स्फेरिकल बॉड़ी ऐसा लिखेंगे हम दा स्फेर बिहाव लाइक पॉइंट चार्ज किसकी तरफ बिहेव करता है वह पॉइंट चार्ज की तरफ बिहेव करता है जैसे की रेडियली आउटवर्ड चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा जो concept अगला वह देखते है ठीक है इसके बाद जो हमारा next point है वह है surface वाली body यानि कि अगर एक body के पास एक surface होती है वह surface अगर plane है तो उस case में electric field lines कैसी होगी ओके बच्चो तो देखना यहां पर है ना कौन सा नंबर था 12345 वाला होगा सायद चलिए देखना इसके बाद हमने दो प्लेट ले ली ऐसी यह इस प्लेट पर हमने charges दे दिये कैसे दिया हैंगे देख लीजे यह इस तरह से हमने कुछ charges provide कर दिये ठीक है न बच्चो तो यह charges plus वाले थे भाईसा यह देख लीजे यह सारे plus charges है इसकी बगल में हमने एक दूसरा जो प्लेट था वो रख दिया negative charges का हमको पता है कि plus और minus के बीच में एक electric field lines travel करती है तो यह ऐसे कर गई यह लो नहीं आया ठीक है यह ऐसी travel कर जाती है अच्छा यह plus से निकलती है minus पर terminate होती है तो हमारे पहले वाली condition थी वो true हो गई यह आपर तो हमने यह देखा कि यहां पर इन पर देखना electric field lines की direction सेम है है ना तो due to same direction of field lines है ना अब अगर वो circle यहां रखता हूं तो भी दो जारी है यहां रखता हूं तो भी दो जारी है यहां रखो कई भी कई भी रखने से lines जो है दो ही जारी है उस particular fixed area से यानि कि जो crowd है वो same है हर एक location पर तो हम यहां पर लिख सकते हैं due to same direction of the field lines and the same crowd there will be another electric field and we call it uniform electric field देखो एक नया word आया है यहां पर uniform electric field यानि uniform electric field कब होता है बच्छो जब same direction और crowd same हो जाए यानि कि lines का magnitude एक fixed area से fixed हो तो उस case का जो electric field होता है वो uniform electric field हो जाता है इस तरह से ध्यान रखियेगा आपको ठीक है तो यह था कुछ concept electric field lines के लिए अब अगर हम pairs में बात करें यानि कि charges अग इसमें क्या होगा वो भी देख लीजी है four pair of charges यानि कि अगर charges का pair आ जाए यानि कि plus plus minus minus या plus minus या minus plus तो इस case में electric field lines कैसी होगी उसकी drawing देख लिया अगर हम बात करें दोनों plus charges की तो एक plus charge यह रहा दूसरा प्लस charge यह रहा इनके बीच का जो मैंने आभी आपको concept बताया था वो कुछ ऐसा था कि lines जो थी वो literally repel करती थी तो अभी हमें काम करते एक minus ले ले लेते हैं यहाँ पर है ना इस case में क्या होगी condition on lines के लिए तो हम एक काम करते हैं हम अभी तक करते हुआ हैं कि यहाँ पर ए और इस direction में आगे बड़ा minus के attraction के कारण तो यह ultimately इधर जाना चाहता है ultimately यह direction होगी electric field की है ना इस plus और minus के बीच में ठीक अगर यह चार्ज में यहाँ place करता तब क्या होता तो plus के कारण इसके उपर force लगता in this direction जो कि pass में है इसलिए मैंने इसका arrow बड़ा बनाया क्योंकि magnitude ज्यादा हो गई यह थोड़ा सा दूर है इसके उपर लगाएगा वह attraction force कम लगाएगा ऐसा तो एक location पर दो different direction के forces possible है क्या नहीं तो इस case में हम vector का use करेंगे यानि कि इसमें एक resultant direction निकल के आएगी जो ना तो वह इधर जाएगा ना इधर जाएगा कहीन के resultant यानिकी हो गया है ना आर हो गया उस line का similarly अगर मैं यहां रखता ना तो भी यह line ऐसे draw होती यहां पर हम देखते हैं ऐसे हो जाएगी थोड़ा और रखोगे ऐसे हो जाएगी फिर यह निकालेगा ऐसे line को देखो यह ऐसे अगर यह ऐसे गई है तो यह goal गूमके यहां से वापस आए अल्टिमेटली टर्मिनेट उनको होना है नेगेटिव पर ही यह जाती इंफिनिटी निकल जाती है यह आगे बहुत आगे चले जाती है हो सकता यह इंफिनिटी से आ रही हो कहीं से तो इस तरह से एक line का pattern तयार होता है pair of charge के लिए यह इस तरह से बच्चो तो यह concept जो होता है वो plus and minus के लिए इस तरह की line से draw होती है यानि कि दो pair of charges होता है वो dipole कहलाता है जो कि हमारा आगे topic आने वाला है ठीक है अब यहां आते हम दूसरा वाला case कि अगर अगर plus plus यह minus minus ले लिया जाए तो दोनों में same case होता है difference केवल line का रहेगा कि minus पे charge आती है lines आती है और plus से निकलती है तो सोचो यह plus यह रहा एक plus यह रहा है ना तो यहां पर charge रखिए अब यह charge विचारा confused हो गया इधर से भी धक्का मिल रहा है उधर से भी धक्का मिल रहा उसने जाना कहां तो वह कहीं नहीं जाएगा तो उस पर net force कितना है जीरो तो zero force होने की वज़े से वह कहीं नहीं होगा अगर यह यहां पर होता ना तो यह इसको धक्का मार के यहां ले आता फिर यहां से इधर जा नहीं पाता क्योंग यह इधर से धक्का मारता दोनों तरफ से से अगर force अप्लाए होगा वह charge कहीं नहीं जाएगा लेकिन अगर मैं यहां रख देता है इस charge को तो द तो उनों के बीच में से निकलेगा तो यह लाइन ऐसे चली जाएगी है ना यह इस तरह से ठीक है यह मुड़ जाती है अगर वो चार्ज यहां रखा रहता तो यह ऐसे चली जाती अगर यहां ऐसे होता तो ऐसे आपको याद आया मैंने आभी आपको थोड़ दिर पहले यही concept बता था बच्चो ठीक है तो यह वही रूल्स को फॉलो करते हैं जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स बनाती है हमने सिंप्ली उसको पढ़ लिया था कि दो प्लस चार्ज एक दुसरे को रिपेल करते हैं यह वो रिजन है बच्चो यह वाला जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है जीरो यानि कि इतने से रिजन में कहीं पर भी आवेक चार्ज प्लेस करेंगे उस पर फॉस कितना आएगा जीरो आएगा ठीक है ना यह इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स के लिए हमने आज कंसेप्ट पढ़ा है और वीडियो को शेर जरूर करिएगा जरूर कर लिजिएगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे यूटूब चैनल पर थेंक यू सो मच